शुभ दीपावली, नमस्कार। JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि दिवाली आप सबकी अच्छी जा रही होगी और आप सब लोग अपनी फैमिलीज के साथ बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। बात करेंगे हम सोमवार के बारे में। सबसे पहले सोमवार के डेटा को देखेंगे कि क्या कहता है F I I, clients, D I I, सबका डेटा भी देखेंगे। और सोमवार को निफ्टी कैसा रह सकता है, बैंक निफ्टी कैसा रह सकता है, और भी बहुत कुछ इस वीडियो में आज देखने वाला है। तो चलिए शुरुआत करेंगे सबसे पहले कि डेटा क्या कह रहा है। आज एक नया सेगमेंट है डेटा। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे एफ एंड ओ की पार्टिसिपेंट्स का एक मैंने वो बनाया है, तैयार हुआ है, जो कि एनएसई की वेबसाइट से ही लिया गया है। तो आइए जरा देखते हैं कि क्या कहता है डेटा। 10 नवंबर 2023 को क्या डेटा कह रहा है। देखिए, अगर हम बात करेंगे फ्यूचर इंडेक्स लॉन्ग, तो क्लाइंट सबसे पहले चलिए एफ आई आई का डेटा ही देखते हैं। फ्यूचर्स इंडेक्स को एफ आई आई ने किया है शॉर्ट। फ्यूचर्स में इंडेक्स शॉर्ट करके गए हैं साहब एफ आई आई। लॉन्ग के कॉन्ट्रैक्ट्स आपके सामने है लगभग 42,786 और वहीं शॉर्ट किए हैं 1,99,614 कॉन्ट्रैक्ट्स। फ्यूचर स्टॉक लॉन्ग और स्टॉक शॉर्ट्स की बात करेंगे तो यहाँ पर भी स्टॉक पे भी फ्यूचर्स शॉर्ट ही हैं एफ आई आई के। लेकिन क्या इंडेक्स पे क्या हो रहा है, यानी कि पुट और कॉल पे क्या हो रहा है। कॉल लॉन्ग करके गए हैं। जब हम कहते हैं कॉल लॉन्ग करके गए हैं तो F I Is one lakh one thousand eight hundred five fifty three contracts long CE में है, कॉल बाय करके गए हैं। लेकिन पुट का क्या सीन है? जी हाँ, पुट उससे भी ज्यादा बाय करके गए हैं। कॉल तो की की है उन्होंने बाय, लेकिन पुट भी साथ साथ उन्होंने बाय ही की है इंडेक्स की, वो भी लॉन्ग है। और इंडेक्स कॉल शॉर्ट और पुट शॉर्ट, कॉल शॉर्ट और पुट शॉर्ट होता है कि कॉल्स कितनी सेल की हैं और पुट्स कितनी सेल की हैं। वहाँ पर भी अगर आप देखोगे, यहाँ पर इन्होंने कुछ हेज करने की सिचुएशन लगाई है कि पुट को शॉर्ट किया है। पुट को शॉर्ट करना कि एक रिस्ट्रिक्टेड डाउनसाइड रखना, रिस्ट्रिक्ट करना डाउनसाइड को, और ऊपर भी रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश में लगे हुए हैं। एफ आई आई का डेटा कम से कम जो अभी तक मिला है वो तो यही कह रहा है कि ना ही कोई अपसाइड का बहुत बड़ा मूवमेंट होगा, ना ही कोई डाउनसाइड का मूवमेंट देने को वो तैयार हैं, क्योंकि पुट को वो शॉर्ट करके गए हैं। हालाँकि पुट उन्होंने बाय भी की है, लेकिन इंडेक्स में पुट को शॉर्ट भी उन्होंने किया है। तो चाहे इसको हेज के तौर पे रखिए, बट जो डेटा कह रहा है एफ आई आई का वो तो यही कह रहा है कम से कम कि ये लोग ना ऊपर ना नीचे एक जगह अभी मार्केट को रखने के विचार में लग रहे हैं। देखते हैं सोमवार को क्या होता है। वहीं अगर डी I Is की बात करेंगे तो फ्यूचर्स को लॉन्ग किया है डी I Is ने, और स्टॉक लॉन्ग, स्टॉक को शॉर्ट कर रहे हैं, फ्यूचर्स, स्टॉक फ्यूचर्स शॉर्ट किए हैं इन्होंने भी। और दोस्तों पुट लॉन्ग देखिए, डी I Is ने पुट लॉन्ग की है।
डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, हालांकि छोटा ही डेटा है लेकिन ये पुट लेकर गए हैं, पुट लेकर बैठे हैं इंडेक्स में। और अगर हम देखेंगे दोस्तों क्लाइंट्स का डेटा, क्लाइंट्स फ्यूचर में भी लॉन्ग है, स्टॉक्स में, फ्यूचर स्टॉक्स में भी ये लॉन्ग है, जी हाँ बिल्कुल लॉन्ग है। इंडेक्स कॉल लॉन्ग की है इन्होंने, कॉल्स भी सीई भी लेकर गए हैं क्लाइंट्स, और शॉर्ट भी, लेकिन शॉर्ट्स में कुछ ज्यादा है भाई। इंडेक्स कॉल लॉन्ग भी की है और इंडेक्स कॉल शॉर्ट भी की है, यानी कि कॉल बेची भी है और कॉल लेकर भी गए हैं। लेकिन दोस्तों ओवरऑल अगर आप इनका डेटा देखेंगे तो इंडेक्स पुट शॉर्ट देखिए, पुट को शॉर्ट करना यानी कि पुट को बेच के गए हैं आपके क्लाइंट्स, इसका मतलब क्या है, वो क्लाइंट्स तो भाई बुलिश हैं, clients are bullish. D I Is are also, D I Is का डेटा कोई इतना तवज्जो नहीं रखता इस चीज में, मैं इसको ज्यादा तवज्जो नहीं देता। F I Is are standing as neutrals, they are not bullish, neither they are bullish nor they are bearish, यानी कि वो नहीं किसी भी और मूवमेंट लेके जाना चाहेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ क्या करने वाले हैं, वो सिर्फ और सिर्फ करवाएंगे प्रीमियम ईटिंग इंडेक्स में। प्रोज, प्रोज लॉन्ग में है, प्रोज लॉन्ग है, फ्यूचर स्टॉक भी उन्होंने लॉन्ग किए हैं, इंडेक्स कॉल्स, कॉल भी लॉन्ग है, नहीं पुट ज्यादा उन्होंने लॉन्ग की है, ठीक है जी, पुट लॉन्ग मतलब पुट ली है उन्होंने। प्रोज फ्यूचर्स में मतलब प्रोज का तो देखिए सीधा सीधा सिस्टम ये है कि प्रोज ने तो यहाँ पर मेनली क्या किया है, प्रोज करके गए हैं हेज, उन्होंने हेज की है अपनी पोजीशंस। और अगर टोटल लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कि एफ आई आईज बैठे कहाँ हैं, F I Is long contracts में ही बैठे हैं। हैरानगी है क्योंकि स्टॉक ऑप्शंस वगैरह का भी उनका सीन है, तो अभी वो भी न्यूट्रल ही कहूंगा, इसको भी मैं कोई ज्यादा तवज्जो ना देते हुए न्यूट्रल ही कहूंगा। Data is neutral for Monday, it is either ways, ऐसा नहीं कह सकता कि बहुत ज्यादा बुलिश है और क्या ये कहिए कि बियरिश है। तो दोस्तों ये अब मैं, मेरी कोशिश हर रोज रहेगी कि कॉल लॉन्ग क्या करके गए हैं, पुट क्या किया है, एफ आई आईज ने कहाँ कहाँ क्या क्या पोजीशंस ली हैं, वो आपके साथ शेयर करने की। अब दोस्तों हम लोग एक बार देख लेते हैं कि किस तरह से बैंक निफ्टी और निफ्टी पर चल सकता है मार्केट मंडे के लिए, दीपावली के बाद किस तरह से मार्केट चल सकता है। अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी का मैंने डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट लगाया है और bank Nifty daily time frame पे चार्ट ये कह रहा है कि 10 नवंबर यानी कि शुक्रवार वाले दिन क्या हुआ है, 10 नवंबर शुक्रवार वाले दिन बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनी है।
बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनी है, जिसका मतलब है कि भाई तेजी, बहुत तेजी ऊपर की ओर दिखाई दे रही है निफ्टी बैंक में। लेकिन दोस्तों अब एक और चीज जब आप देखेंगे तो आपको कुछ हैरानीजनक तथ्य सामने आएंगे। वो क्या है, हम लोग अभी भी bank Nifty is weak, bank Nifty में बुलिश एनगल्फ कैंडल बनी है, लेकिन ये अभी भी वीक है। अब आप कहेंगे क्यों वीक है? क्योंकि 100 डेमा और 50 डेमा अभी भी ऊपर हैं, अभी भी हम लोग 100 डेमा और 50 डेमा को पार नहीं कर पाए हैं। तो अगर जो सबसे ऊपर की बात करें तो 44,001, 44,000 पे 100 डेमा है। जब तक हम उसके ऊपर जाते नहीं हैं, सस्टेन नहीं करते हैं, क्लोज नहीं करते हैं कम से कम 2 दिन, तब तक हम लोग बिल्कुल क्लियर ये नहीं बोल पाएंगे कि मार्केट या bank Nifty buy on dips है। तो डेली टाइम फ्रेम पे अभी कैंडल्स बोल रही हैं बहुत बुलिश है, लेकिन डेमास बोल रहे हैं कि अभी भी इसमें दिक्कत भरा सबब बना हुआ है बैंक निफ्टी में। बात कर लेते हैं निफ्टी 50 में। Nifty 50 is doing excellent, excellent जब मैं कहूंगा इसलिए एक्सीलेंट कह रहा हूं कि भाई गैप डाउन खुलने के बावजूद भी इसने फ्राइडे को जो इस गैप डाउन हुआ उसके बाद इसने बुलिशनेस दिखाई। हालांकि ये फ्राइडे, फ्राइडे को थर्सडे के हाई, थर्सडे का हाई था nineteen four sixty four sixty five, उसको छू भी नहीं पाया, बट नीचे इसने, नीचे से जो इसने रिकवरी दिखाई है बहुत शानदार है। और अगर मैं डेमास पर देखूं तो हम डेमास पर कहां है स्थित? डेमास पर प्रॉब्लम क्या है? डेमास पर 50 डेमा सबसे ऊपर है, जब तक ये 50 डेमा को ब्रीच नहीं करता। अब अगर आप देखेंगे फ्राइडे, थर्सडे, वेडनेसडे, तीन दिन, तीन रोज ऐसा रहा है कि इसने टेस्ट किया है 50 डेमा को, लेकिन 50 डेमा से इसको रेजिस्टेंस मिला है और 50 डेमा से नीचे की ओर आ गया है। अब क्या ये 50 डेमा वाला रेजिस्टेंस पार करता है सोमवार को? ऐसा मुझे लगता है कि करना तो निफ्टी 50 को चाहिए। अब वो 50 डेमा का रेजिस्टेंस क्या है? वो रेजिस्टेंस जो 50 डेमा का है वो है nineteen triple four. Nineteen triple four के ऊपर अगर क्लोजिंग भी देता है और उसके ऊपर चलना स्टार्ट करता है, so I will be very happy, और मुझे लगता है फिर एक बुलिशनेस इसमें बनती ही है। अब दोस्तों एक बार को बात कर लेते हैं कि बैंक निफ्टी पर सोमवार को किस तरह के रह सकते हैं लेवल्स। उसके लिए मैं डेमास को विराम दूंगा और लेवल्स को आपके समक्ष रखने की कोशिश करूंगा। एक घंटे के चार्ट पे चलते हैं हम लोग दोस्तों। 1 आवर के चार्ट पे जब जाते हैं तब देखते हैं क्या है लेवल्स। जब हम लेवल्स की बात करते हैं दोस्तों तो अब आपके सामने आ जाएंगे लेवल्स।
मंडे को जब तक हम लोग 43,908, मैंने क्या बताया था कि बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनी है। बुलिश एनगल्फिंग कैंडल का जब तक हाई नहीं कटेगा 43,908 के ऊपर ना चलना स्टार्ट कर दें। देखिए 43,908 हाई है फ्राइडे का, उसके ऊपर जब तक ना चलना स्टार्ट करें तब तक चलें और सस्टेन करें, उसके बाद ही हम लोग कॉल में या बाय साइड में आना चाहिए हमको। तो हमको 43,908 के बाद कहाँ तक ले जाएगा? कुछ लोगों को लगेगा कि 44,000 एक रेजिस्टेंस हो सकता है। जी हाँ, साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है, यानी कि अगर 43,908 के ऊपर, अ, 43,908 के ऊपर हम लोग चलना स्टार्ट करते हैं तो हम लोगों को जो लेवल आता है वो आता है 44,011 का। 44,011 से 44,142, 44,011 टू 140, ये 130 पॉइंट का जो लेवल है, ये याद रखिएगा कि ये एक बहुत बड़ा सप्लाई जोन पीछे भी रहा है और यहाँ पर भी एक सप्लाई जोन का काम कर सकता है, तो थोड़ा यहाँ पर ध्यान से कार्य कीजिएगा। 44,011 टू 44,142, अगर हम इसको भी पार करते हैं तो फिर, फिर, फिर हम 44,212 की ट्रेजेक्टरी को भी टेस्ट करने के लिए मंडे को जा सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर 43,504 ये जो है फ्राइडे का लो है, अगर उसके नीचे जाते हैं 43,500 के नीचे अगर चलना स्टार्ट करते हैं तो फिर हम लोग 43,386 की ओर बढ़ सकते हैं नीचे की ओर, और अगर वो भी पार हुआ नीचे की ओर तो 43,300, 304 की ट्रेजेक्टरी भी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। बात करेंगे निफ्टी 50 की ओर। जब हम निफ्टी 50 की बात करते हैं तो निफ्टी 50 में हमको क्या करना है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जाना है और हाइड करने हैं ये सारे के सारे डेमाज, एमाज या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस मैंने हाइड कर दिए हैं। 15 मिनट के चार्ट पे गया हूं और 15 मिनट के चार्ट पे तो भाई बुलिशनेस बरकरार। लास्ट में जो एक घंटे में फ्राइडे को हुआ है वो तो यही बता रहा है कि क्या जबरदस्त बुलिशनेस है। अब देखते हैं कि क्या रह सकते हैं इसके लेवल्स। जब हम लेवल्स की बात करते हैं तो जब भी 19451 के ऊपर चले मार्केट सस्टेन हो, याद रखिएगा 19451 के ऊपर सस्टेन भी होना चाहिए। 19451 के ऊपर सस्टेन होता है अगर मार्केट तो फिर हम अपसाइड पे 19482 देख सकते हैं और 19482 भी पार होता है तो 19509, 510 तक भी जा सकते हैं। अगर दोस्तों 510 भी टूटा तो 19534, 535 के लेवल्स भी हमको देखने को मिल सकते हैं। वहीं दोस्तों 19364, हालांकि आप कहेंगे कि साहब 19329 का लो था फ्राइडे का, बट मैं कह रहा हूं 19364 अगर ब्रीच कर गया नीचे के लिए, डाउन साइड चला गया, तो वहां से 19329 का लेवल आ सकता है। 19329, 330 टूटा तो 19300, 301 के लेवल्स तक आ सकते हैं। 19300 for the time being remains as an excellent, excellent, very excellent, rather I would say, an excellent support. तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह से बैंक निफ्टी और निफ्टी जो है वो चल सकता है मंडे को। लेवल टू लेवल मैंने यहाँ पे मार्किंग करके कोशिश की है। दोस्तों ये याद रखिएगा Academic लेवल से इनका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। दो चीजें और हैं, लखनऊ में सेमिनार है 19 नवंबर 2023 को, जो भी आना चाहे खुशी से आ सकता है। लेमन ट्री लखनऊ में उसका वेन्यू है। ज्यादा डिटेल्स के लिए आप व्हाट्सएप पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, बट फिर भी मैं बोल देता हूं 7834876736। दोस्तों ये भी याद रखिएगा कि इसका जो चार्ज है वो है फोर थाउजेंड रुपीज। पूरे दिन का कार्यक्रम होगा, ऑप्शन ट्रेडिंग पर बातचीत होगी और फुल डे के प्रोग्राम में, अब जब फुल डे है तो भाई लंच का भी अरेंजमेंट करना ही पड़ेगा, तो वो भी अरेंज्ड है। Vegetarian lunch at Lemon Tree Lucknow वो भी अरेंज्ड है। मॉर्निंग एंड इवनिंग टी का भी प्रबंध होगा और इसका इनविटेशन फीस है फोर थाउजेंड रुपीज, जो कि आप Phonepe, Paytm, जी पे कर सकते हैं seven eight three four eight seven six seven three six पर। अगला बैच 22 नवंबर 2023 से अगला बैच शुरू कर रहे हैं। जो भी आना चाहे खुशी से उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आर ऑलरेडी ओपन, काफी लोगों ने रजिस्टर कर लिया है। टेन थाउजेंड फीस है। इलेवन डेज का वो बैच होगा जो कि रात में साढ़े नौ से साढ़े दस बजे तक चलता है। तो उसमें भी हम लोग ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में चर्चा करते हैं और आप लोगों को पता है Zoom पे होता है, उसकी रिकॉर्डिंग्स भी मिल जाती हैं। तो आप लोगों ने उसका, बहुत लोगों ने जिन्होंने लाभ लिया है उनको लगता है कि बहुत अच्छा है और बहुत ज्यादा लोग सजेस्ट भी करते हैं। तो वैसे तो मेरा विचार अब ये था कि अब नहीं करेंगे आगे से, लेकिन आप लोगों के आगे सर नतमस्तक वाली बात है, करना पड़ता है। और आप लोग कहते हैं नहीं जी एक बैच और एक एक, एक एक बैच करके बहुत सारे हो गए हैं, अब इसको कहीं ना कहीं तो क्लोज करना ही पड़ेगा, बिकॉज आगे मैं भी कुछ सीखने के लिए मेरे को भी समय थोड़ा सा अभी कम मिलेगा आगे। तो ये वाले बैच में जो भी आना चाहे अभी रजिस्टर कर सकते हैं, लिमिटेड सीट्स हैं इसमें, ठीक है जी। कोई जानकारी चाहिए हो तो आपको पता है व्हाट्सएप नंबर मेरा है आपके पास डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप पे मैसेज या कॉल कर सकते हैं। उम्मीद यही कर रहा हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, शुक्रिया, नमस्कार and a very happy Diwali to all of you. Once again happy Diwali, bye bye.